और जहांगीरपुरी हिंसा मामले में केजरीवाल क्या कहते हैं, सुनते हैं।
हो ये आप इसमें ज़्यादा से ज़्यादा आके इसको ज़रूर देखें।
सर, देश में कई जगहों पर अजान बनाम हनुमान चल रहा है।
और मैं देखिए, सब लोग अपना अपने भगवान को, अपने अपने इष्ट देवता को, अपने अपने जो जो भी जिसमें श्रद्धा रखता है उसको माने और उसकी पूजा करें।
सर, जहांगीरपुरी में जो भी पथराव
हम तो यही चाहते हैं।
जहांगीरपुरी में सर क्या रिपोर्ट है सर, वहाँ पे उपद्रव हो रहा है?
हुआ है उसको लेकर क्या कहेंगे? सर, जहांगीरपुरी में जो पथराव हुआ है उसको लेकर के क्या कहेंगे?
मैं कहना चाहता हूं कि शांति बनाए रखना, बिना शांति के तो देश तरक्की नहीं कर सकता। आ, सब लोगों को शांति बनाए रखनी है, सब लोगों को व्यवस्था बनाए रखनी है और अगर ज़रूरत पड़े तो जो एजेंसीज़ हैं, जो पुलिस है, जो सरकारें हैं, जिनकी जिम्मेदारी है, दिल्ली में केंद्र सरकार की जिम्मेदारी है, तो केंद्र सरकार दिल्ली में शांति व्यवस्था बनाए रखें। मैं लोगों से भी अपील करता हूं कि इसमें शांति और व्यवस्था बनाए रखें।
सर, आम आदमी पार्टी सबसे ज्यादा वुमेन एम्पावर।
तो दिल्ली के जहांगीरपुरी में पथराव की खबरें सामने आई। दरअसल शाम होते होते तस्वीर कैसी है हम आपको दिखा रहे हैं। वहां पर पुलिस की मौजूदगी है। आज hanuman jayanti के मौके पर शोभा यात्रा निकालने के दौरान हंगामा हुआ। ब्लॉक सी, जहांगीरपुरी के ब्लॉक सी में कुछ लोगों ने पथराव शुरू कर दिया और उसके बाद हालात नियंत्रण से बाहर होते हुए दिखाई दे रहे थे, लेकिन फिलहाल हालात नियंत्रण में हैं। गौरव मिश्रा हमारे सहयोगी इस खबर पर बातचीत करने के लिए फोन लाइन पर मौजूद हैं। गौरव, क्या हाल वहां पर, सब कुछ नॉर्मल है?
बिल्कुल, देखिए अपडेट यही है कि फिलहाल स्थितियों को तो कंट्रोल कर लिया गया है। सी आर पी एफ की चार से पांच कंपनियां जो है वहां पर डिप्लॉयड कर दी गई हैं, उनकी तैनाती हो गई है और एक सौ चौवालीस लागू करने की बात आ रही है, धारा एक सौ चौवालीस भी उस हिस्से के लिए, क्योंकि जिस तरीके से ये मामला हुआ है अब पुलिस जिस तरीके से जांच कर रही है और सुनने में जो जानकारी दी जा रही है वहां के स्थानीय लोगों से, वो ये कह रहे हैं कि दरअसल ये घटना पूरी तरीके से प्री प्लान्ड थी, यानी कि पहले से तैयारी की गई थी और जैसे ही वहां से वो शोभा यात्रा गुजर रही थी पत्थर बरसाने शुरू कर दिए गए। तो मौके से पुलिस को पत्थर मिले हैं। इसके अलावा पत्थर के साथ साथ जो गाड़ियों के शीशे थे वो टूटे हैं। कई गाड़ियों को आग के हवाले करने की जो खबर थी हमारी, वो भी बिल्कुल उस पर भी मोहर लग चुकी है। कई गाड़ियों में आगजनी की गई है। इसके अलावा दर्जन भर से ज्यादा लोग चोटिल हुए हैं जिनको जिनका उपचार चल रहा है। दरअसल ये पूरी घटना जो है पुराने संघर्ष के कारण हुई है। कुछ जो स्थानीय लोगों का ये भी कहना है जो इस कार्यक्रम के आयोजन में थे, आ, काफी पुराना एक विवाद था आ, आपस में, और उस विवाद को लेकर के पहले से ही धमकियों का दौर चल रहा था कि वो जो ये शोभा यात्रा है आ, hanuman jayanti के अवसर पे, इस शोभा यात्रा को नहीं निकलने देंगे।
हम्म
और उसके बाद से इसी पुराने विवाद की बात के बाद से जब आप शोभा यात्रा निकली, हालांकि मौके पे दिल्ली पुलिस के जो
ठीक है। आदेश गुप्ता जी हमारे साथ फोन लाइन पर मौजूद है। आदेश गुप्ता जी, ये क्या हुआ है, क्या स्थिति नियंत्रण में है अब?
देखिए, सबसे पहले हम hanuman jayanti की सभी दिल्ली वासियों को बधाई देते हैं और hanuman jayanti के अवसर पर जो शोभा यात्रा शांतिपूर्ण ढंग से निकाली जा रही थी जहांगीरपुरी में, उस पर जिस तरह पथराव किया गया, ये बहुत ही सांप्रदायिक और घटिया सोच है।
जी। हम्म
जिन लोगों ने इसको अंजाम दिया उसको कानून सजा जरूर देगा, दिल्ली पुलिस उस पर जरूर कार्रवाई करेगी।
जी।
लेकिन मेरा इतना जरूर कहना है कि आज जैसे दिल्ली के हालात हैं और दिल्ली में आम आदमी पार्टी की सरकार जिस तरह से रोहिंग्या और बांग्लादेशी जो मुसलमान हैं उनको संरक्षण देने का काम इस, इस तरह के इलाकों में कर रहे हैं, चाहे वो जमुना पार हो, चाहे वो जहांगीरपुरी हो या अनऑथराइज कॉलोनी के कंजस्टेड इलाके, उन इलाकों में जो उनको पानी देने का काम, उनको बिजली देने का काम कर रहे हैं बिना पहचान के, ये बहुत गलत है।
हम्म
इससे ऐसे असामाजिक तत्वों को बढ़ावा मिलता है और आगे ना हो ऐसी घटनाएं, इसके लिए कार्रवाई करनी चाहिए और जो दोषी हैं उनको सजा मिलनी चाहिए।
जी।
भारतीय जनता पार्टी का एक प्रतिनिधि मंडल हम जरूर उस घटना की जांच के लिए जरूर भेजेंगे और उसमें जरूर कुछ ना कुछ निकल कर आएगा।
हम्म ठीक है। आदेश गुप्ता जी, खबर यहां तक ही आ रही है सामने कि पहले से अंदेशा था कि इस इलाके से अगर शोभा यात्रा गुजरेगी तो तोड़फोड़ और हिंसा हो सकती है। क्या आपके पास भी ऐसी जानकारी है? क्योंकि पहले से दो गुटों में आपसी तनाव चल रहा था।
देखिए, मेरे पास इस तरह की कोई जानकारी नहीं। जब इस तरह कोई ना कोई वहां हमारा प्रतिनिधि जाएगा, कार्यकर्ताओं से बात हो रही है, अभी वहां एक तरह से शांति बनाए रखे इसकी हम अपील करते हैं और कार्यकर्ताओं से भी हमने कहा है कि वहां शांति बनाए रखने के लिए हर संभव प्रयास करना चाहिए हमें और उसी प्रयास में हम लोग लगे हुए हैं।
जी, तो आदेश गुप्ता कह रहे हैं कि सभी पक्ष को शांति बनाए रखने की कोशिश करनी चाहिए। शुक्रिया आदेश गुप्ता जी News India से बातचीत करने के लिए। तो बीजेपी के स्टेट प्रेसिडेंट ये कह रहे हैं कि हम सभी लोगों से अपील करते हैं कि शांति बनाए रखें और फिलहाल वहां पर शांति तो है, लेकिन आज शाम जबरदस्त हंगामा हुआ, गाड़ियों में तोड़फोड़ की गई, आगजनी की गई और hanuman jayanti के मौके पर जो शोभा यात्रा निकाली जा रही थी, इसी दौरान एक दूसरे पक्ष ने पथराव शुरू कर दिया। कुछ घरों के ऊपर पहले से ईंट पत्थर इकट्ठा करके रखे गए थे, मतलब ये कि साजिश की तैयारी पहले से थी, पथराव की तैयारी पहले से थी, अचानक से कुछ नहीं हुआ था। फिलहाल ये जानकारी मिल रही है। पुलिस की भारी व्यवस्था वहां पर, भारी संख्या में पुलिस बल वहां पर मौजूद है। गौरव, बीजेपी के स्टेट प्रेसिडेंट तो इनकार कर रहे हैं कि ऐसी कोई खबर है कि पहले से तनाव था और तनाव को लेकर के आशंका थी, ऐसी किसी भी खबर से उन्होंने इनकार किया है?
और बिल्कुल देखिए, जाहिर सी बात है उन तक ये जानकारी बाद में ही आएगी क्योंकि वो खुद मौके पर जाएंगे, उनके कार्यकर्ता उनको जानकारी देंगे। लेकिन जो आयोजक थे और जो इस पूरे कार्यक्रम में शामिल थे, उन्होंने मुझसे बातचीत में बताया कि इस तरीके की स्थितियां वहां पे लगातार बनी रहती हैं। रिंकू शर्मा की हत्या हुई, उसके बाद से पुलिस ने इंश्योर किया था कि इस इलाके में इस तरीके की कोई घटनाएं नहीं होंगी। इसके अलावा वहीं से मैंने कई खबरें ऐसी भी की है जहां से हिंदुओं ने पलायन भी किया है। उस इलाके की जो स्थिति है, पहली बार नहीं है कि वहां कोई इस तरीके की घटना घटित हुई हो। दिल्ली पुलिस कमिश्नर ने भी इस बात की जानकारी इसीलिए एम एच ए तक पहुंचाई क्योंकि ये पता है कि जो स्थिति आज वहां पे उत्पन्न हुई है ये एक दिन में नहीं शांत की जा सकती है, क्योंकि आपसी टकराव बहुत पुरानी रंजिश है जिसको लेकर लगातार वहां पे होता है। तो ये जो स्थिति को लेकर के दिल्ली पुलिस कमिश्नर ने इस बात को कहा है कि इसकी वो अपने स्पेशल टीम से जांच करवा रहे हैं, इसकी बात खुद गृह मंत्रालय तक दी जाएगी।
हम्म
यानी कि ये जो घटना है ये अपने आप में राजधानी दिल्ली में घटित एक बड़ी घटना है।
बिल्कुल ठीक है गौरव, बने रहिए।
रामनवमी की बात।
दीपक चौबे हमारे सहयोगी इस खबर पर बातचीत करने के लिए जुड़ रहे हैं। दीपक, जानकारी ये मिल रही है कि एम एच ए ने कुछ खास अधिकारियों को मौके पर भेजा है पूरे मामले की जांच पड़ताल करने के लिए और हालात पर नियंत्रण रखने के लिए।
जी देखिए, अगर बात की जाए तो जिस तरीके से जहांगीरपुरी में एक राम अगर hanuman jayanti पे निकला था, उसके बाद गृह मंत्री एक्शन में, गृह मंत्री ने खुद इसकी मॉनिटरिंग कर रहे हैं। गृह मंत्री अधिकारियों से बात कर रहे हैं, उन्होंने दिल्ली पुलिस कमिश्नर से भी बात की है और गृह मंत्रालय ने कुछ चुनिंदा जो अफसर हैं उनको उस, उस जगह पर भेजा है, पूरी रिपोर्ट मांगी है। और बात की जाए तो चाहे सी आर पी एफ हो चाहे आर पी एफ हो, सबको भारी जो फोर्स है उसको वहां पे डिप्लॉय किया गया है। और बात की जाए तो देखिए, गृह मंत्री खुद नजरें बनाए हुए हैं, पल पल की जानकारी जो है वो दिल्ली पुलिस कमिश्नर से ले रहे हैं।
हम्म
और गृह मंत्री का साफ कहना है कि किसी भी जो उपद्रवी है वो नहीं।
ठीक है। तेजेंद्र पाल सिंह बग्गा हमारे साथ जुड़ गए हैं। तेजेंद्र पाल सिंह साहब, ये ये क्या हुआ है? आ, क्या आप, आपके पास भी ऐसी कोई जानकारी है कि पहले से साजिश की तैयारी थी, पहले से अंदेशा था कि अगर यहां से शोभा यात्रा गुजरेगी तो इस तरीके से हंगामा हो सकता है?
नहीं देखिए, अगर पहले से अंदेशा होता तो ये घटना हो ही नहीं पाती। लेकिन अगर आप देखेंगे कि पिछले एक साल के अंदर या पिछले कुछ दिनों के अंदर इस प्रकार की घटनाएं आ, हुई है जो रामनवमी शोभा यात्रा के दौरान हो, तो जगह जगह पे अगर आप देखेंगे कि आ, इस प्रकार की घटनाएं आपने भी नोटिस की होंगी कि पिछले दस दिन पंद्रह दिन के अंदर कई प्रकार हुई है। आ, दिल्ली पुलिस इस पे कार्रवाई करेगी और निश्चित रूप से जो भी दोषी होंगे उनको आइडेंटिफाई करके एक भी व्यक्ति को छोड़ा नहीं जाएगा। मैं अभी फिलहाल आपको इतना ही कह सकता हूँ।
जी तेजेंद्र पाल जी, शुक्रिया आप News India से बातचीत करने के लिए।
तो तेजेंद्र पाल सिंह बग्गा कह रहे हैं कि जो भी दोषी होगा उनके खिलाफ कड़ी से कड़ी कार्रवाई की जाएगी। दीपक चौबे हमारे साथ बने हुए हैं। दीपक चौबे, कुछ खास अफसरों को भेजा गया है मौके पर।
जी देखिए, अगर बात की जाए कुंदन, तो कुछ खास अफसर जो मंत्रालय उनको भेजा है, आप जाइए। और जिस तरीके से लगातार जो वहाँ हिंसा हुई उसके बाद लगातार कहा जा रहा है कि पहले से ये सुनियोजित तरीके से प्रयास किया जा रहा था कि ऐसा किया जाएगा, उसके बाद जो गृह मंत्री है वो खुद एक्शन आ गए। देखिए अगर बात की जाए तो गृह मंत्री थोड़ी देर पहले पुलिस कमिश्नर से बात की, उसके बाद गृह मंत्रालय एक्टिव हुआ। गृह मंत्रालय के जो अधिकारी चले गए थे आज के दिन घर, उनको वापस बुलाएगा और उनको उनको कहा गया कि आप वहां जाइए। और देखिए बात की जाए तो करीब चार सी आर पी एफ की जो बटालियन है उनको भेजा गया है, करीब आठ आर पी जो एक्शन फोर्स है उसकी बटालियन को भेजा गया है। तो कहीं ना कहीं गृह मंत्री खुद नजर बनाए हुए हैं। देखिए, और लगातार जिस तरीके से वहां की घटना वीडियो आ रहे हैं वो कहीं ना कहीं दिखाता है कि किस तरीके से इस साजिश के तहत किया गया है। तो देखिए, क्योंकि अगर बात की जाए तो दिल्ली पुलिस गृह मंत्रालय के अंदर आती है, खुद गृह मंत्री देख रहे हैं, तो कहीं ना कहीं कुछ बड़ा एक्शन करने के मूड में है दिल्ली पुलिस, क्योंकि साफ गृह मंत्री ने कहा कि किसी को भी
जी
लगातार गृह मंत्री नजर बनाए हुए हैं। अगर बात वही अगर बात की जाए तो हो सकता है कि केंद्र गृह राज्य मंत्री भी या तो नित्यानंद राय या फिर अजय सिंह अजय मिश्रा का दौरा कर सकते हैं।
ठीक है गौरव, हमें बताइए ग्राउंड जीरो पर क्या स्थिति है? क्या वहां पर हिंसा जब भड़की, जब पथराव शुरू हुआ, उसके बाद आगजनी की गई और पुलिस ने मोर्चा संभाल लिया, क्या उसके बाद भी कोई पक्ष सामने आया है तोड़फोड़ करने के लिए सामने आया है क्या, या फिर पहले दौर की जो झड़प के बाद सब कुछ शांत है, सब कुछ नियंत्रण में है वहां पर?
और देखिए, मेरे पास जो जानकारी आ रही है, दो अपडेट्स मैं दे दूं। कल बी जे पी के प्रदेश अध्यक्ष आदेश गुप्ता।
नहीं, अभी तो हम लोग यहाँ आए हैं, मेन काम है अभी चीज सिचुएशन को कंटेन करना और वो हम कर रहे हैं। ठीक है, प्लीज आप लोग जाइए जरा सा।
सर सर कितने लोग इंजर्ड हुए हैं सर?
इसका आकलन कर रहे हैं, इसीलिए तो हम लोग यहाँ पर आए हैं। ठीक है, पुलिस फोर्स है, सारी चीजें सिचुएशन अंडर कंट्रोल है और जो भी झगड़ा जो भी हुआ है इसको हम लोग जो पीस कमेटी है, अमन कमेटी है, तमाम लोगों से बातचीत कर एक शांति और सौहार्दपूर्ण वातावरण बनाने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे अपील है और आपसे भी अपील है कि अपने चैनल के जरिए लोगों से अपील करिए कि शांति व्यवस्था कायम रखें।
फिलहाल कैसी सिचुएशन है सर?
सिचुएशन अंडर कंट्रोल। ठीक है, आप लोग जाएं प्लीज, आप लोग जाएं यहाँ पर।
ठीक है, पुलिस के अधिकारी ग्राउंड जीरो पर मौजूद हैं और कह रहे हैं कि सिचुएशन अंडर अंडर कंट्रोल है, यानी कि सिचुएशन जो है वो नियंत्रण में है, तनावपूर्ण जरूर है। दोनों पक्षों से बातचीत कर रहे हैं पुलिस पुलिस के अधिकारी और हालात को जितनी जल्दी हो सकता है सामान्य करने की कोशिश हो रही है। गौरव मिश्रा हमारे सहयोगी ग्राउंड जीरो से मौजूद हैं। गौरव, पुलिस की टीम, पुलिस के अधिकारी ग्राउंड जीरो पर मौजूद हैं।
बिल्कुल, देखिए, जिस तरीके से जानकारी दी जा रही है स्थिति तो अंडर कंट्रोल है, लेकिन पुलिस जिस तरीके से वहां पे पहुंची, जो अमन कमेटी के लोग हैं उनसे पहले जाकर के उन्हें पूछताछ किया, क्योंकि दिल्ली पुलिस ने जो अमन कमेटी बनाई है खास करके ऐसे हिस्सों में उनसे पहले वो बातचीत करती है, क्योंकि उनके पास जानकारी होती है कि क्या हालात रहे थे, क्यों इस तरीके की स्थितियां बनी है, और अब पूरे मामले को अंडर कंट्रोल कर लिया है। दूसरा, जैसा कि मेरे सहयोगी दीपक चौबे बता रहे थे, गृह मंत्रालय लगातार इस पूरे मामले की मॉनिटरिंग कर रहा है, तो मुझे लगता है कि गृह मंत्रालय जब इस मामले की मॉनिटरिंग कर रहा है तो इसमें जो भी क्लीन एंड क्लियर होगा वो चीजें जरूर बाहर आएंगी।
हम्म
मस्जिद के पास एक सी सी टी वी फुटेज है और जो कैमरा लगा हुआ है सामने, मुझे लगता है कि उस दिल्ली पुलिस ने उसे कब्जे में ले लिया होगा और उसके फुटेज के आधार पर भी गिरफ्तारियां कल से शुरू हो जाएंगी।
हम्म जी
जिस तरीके से पत्थर बरसाए गए हैं, हाथों में हथियार थे, कौन से वो लोग थे, क्यों आ, हमले हुए यहाँ पे, तो उस आधार पे आइडेंटिफाई किया जाएगा वीडियो फुटेज के आधार पे, और उन, उसके बाद से उनको अरेस्ट किया जाएगा।
ठीक है, हम्म बिल्कुल ठीक है।